दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और इस घंटे को बजाय ऑल प्रेस करें हमारी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
हेलो दोस्तों, मैं हूं पविंदर और स्वागत है आपका मेरे नेक्स्ट वीडियो ट्यूटोरियल में। तो दोस्तों, हम सीख रहे हैं WordPress और लास्ट वीडियो में मैंने आपको WordPress में सेपरेट ब्लॉग पेज सेट करना सिखाया था, किस तरह से हम एक सेपरेट ब्लॉग पेज सेट कर सकते हैं ब्लॉग पोस्ट के लिए। तो आज हम सीखेंगे कि किस तरह से हम एक सेपरेट जो अगर आपको जो फ्रंट पेज आपने सेट करना है तो वो हम कैसे कर सकते हैं। अगर किसी भी पेज को आप WordPress में जो है किसी भी एक पेज को Homepage सेट कर सकते हैं या आपने एक स्पेसिफिक कस्टम Homepage बनाया है उसे आपने WordPress में Homepage सेट करना है तो वो आप कैसे कर सकते हैं। क्योंकि आप देखते हैं जब आप WordPress इंस्टॉल करते हैं तो बाय डिफ़ॉल्ट उसमें लेटेस्ट या रिसेंट पोस्ट ही एज ए Homepage में लेआउट में वहाँ पे नज़र आती हैं। तो वो आप कैसे करेंगे कि किसी अपना जो कस्टम जो पेज बनाया है उसे आपने सेट करना है Homepage, तो वो सब चीज़ें हम आज कवर करेंगे। तो चलिए सीखते हैं। तो दोस्तों ये देखिए, जैसे ये हमारा Homepage अभी यहाँ पे लेआउट दिख रहा है, तो आप यहाँ पे देख रहे हैं मेरे पास बाय डिफ़ॉल्ट में यहाँ पे पोस्टें लिस्ट आउट हो रही हैं Homepage में। अभी हम सिंपल जो ब्लॉग जो यूआरएल हमारा जो डिफ़ॉल्ट यूआरएल है साइट का, ये हमने ओपन किया है, तो बाय डिफ़ॉल्ट यहाँ पे पोस्टें शो हो रही हैं। जबकि जो पोस्टों के लिए तो हमने सिंपल सा एक सेपरेट ब्लॉग पेज बनाया था, ये जो यूआरएल पे जो हिट कर रहा है, और यहाँ पे हमने पोस्टें लिस्ट आउट करवाई थी। तो अब हम चाहते हैं कि हमारा जो ये होम का यूआरएल है, जैसे मैं ये ओपन करता हूँ, ये जो Homepage हमने बनाया है इसे मैं चाहता हूँ as a home page by default ये हमारे जो website पे जब हम विजिट करें तो ये हमें एज ए जो Homepage वहाँ पे नज़र आना चाहिए। तो वो हम कैसे करेंगे, तो यही चीज़ मैं आज आपको बताऊँगा। तो चलिए सबसे पहले यहाँ पे डैशबोर्ड में लेके चलते हैं, मैं आपको पेजेस दिखा देता हूँ। जब मैं पेजेस में जा रहा हूँ तो ये मैंने about us, contact us, home, privacy policy, blog post, तो ये कुछ पेजेस बनाए हैं। तो व्लॉग हमारा बाय डिफ़ॉल्ट पोस्ट पेज बन चुका है, जहाँ पे लेटेस्ट जो भी पोस्ट हैं वो लिस्ट आउट हो रही है। तो मैं चाहता हूँ कि ये जो Homepage है इसे as a home page front page वहाँ पे सेट किया जाए। तो इसके दो डिफरेंट वेज हैं, तो वन बाय वन हम कवर करेंगे। तो पहला तो आप जाइए सेटिंग में, सेटिंग में जाइए यहाँ पे रीडिंग में, जैसे हमने जो ब्लॉग पोस्ट को सेट करने के लिए किया था वहीं से ये भी ऑप्शन आती है। आप रीडिंग में जाइए, तो रीडिंग में यहाँ पे ऑप्शंस, यहाँ पे स्टैटिक पेज में जाइए। सबसे पहले यहाँ पे पूछ रहा है Homepage के लिए, तो यहाँ पे जब आप ड्रॉप डाउन पे जाएंगे तो यहाँ पे डिफरेंट ऑप्शंस आएंगे। यहाँ पे सारे पेजेस लिस्ट आउट हो रहे हैं, जिसको भी चाहो आप यहाँ पे अपना जो है फ्रंट पेज सेट कर सकते हैं, Homepage सेट कर सकते हैं, चाहिए आप अबाउट के लिए या Homepage के लिए। जैसे हमने होम को रखना है तो हमने Homepage को अपना फ्रंट पेज यहाँ पे बनाना है, तो ये हमने सेलेक्ट कर दिया यहाँ पे और सेव चेंजेस पे क्लिक कर दीजिए।
जब हमने ये सेटिंग यहाँ पे सेव कर दी है तो अब आप जो है साइट में जो है रीडायरेक्ट कीजिए होम पेज में। तो आप देख पा रहे हैं मैं हम बाय डिफ़ॉल्ट जो डिफ़ॉल्ट साइट का यूआरएल है उसी पे हैं अभी, और आप देख पा रहे हैं हमारा जो होम पेज है ये सिलेक्टेड हो रहा है और यहाँ पे होम पेज अब ये नज़र आ रहा है। और ब्लॉग पेज में जाऊँगा तो ये ब्लॉग पेज यहाँ पे डिफरेंट शो हो रहा है और यहाँ पे होम पेज पे जाऊँगा तो यहाँ पे ये होम पेज डिफरेंट शो हो रहा है। तो अब जब भी आप यहाँ पे बाय डिफ़ॉल्ट website के यूआरएल पे विजिट करेंगे तो जो आपने होम पेज अपना जो फ्रंट पेज वहाँ पे सेट किया है वही एज ए होम पेज यहाँ पे नज़र आएगा। तो ये था एक पहला वे। दूसरा वे है आपके पास यहाँ पे, जैसे यहाँ पे अपीयरेंस में जाके कस्टमाइज में यहाँ पे ऑप्शंस अवेलेबल है। आप यहाँ पे जब जाएंगे तो यहाँ पे अब भी आपको जो है अपना फ्रंट पेज या होम पेज सेट करने की ऑप्शंस यहाँ पे नज़र आएंगी। तो जब आप यहाँ पे जाएंगे तो होम पेज की सेटिंग में जब जाइए तो यहाँ पे देखिए ब्लॉग पोस्ट और होम पेज के लिए दोनों के लिए ऑप्शंस अवेलेबल है कि कौन सा पेज आपने एज ए ब्लॉग पोस्ट रखना है और कौन सा पेज एज ए आपने फ्रंट पेज यहाँ पे सेट करना है। तो यहाँ पे लिस्ट से आप जो है अपना पेज यहाँ से पिक कर सकते हैं, जो भी पेज आपको चाहिए आप यहाँ पे उसको सेलेक्ट कर सकते हैं इस तरह से, और फिर जाके आप उसको यहाँ से क्या कर दीजिए, पब्लिश कर दीजिए। तो यहाँ से भी आपका जो है होम पेज बाय डिफ़ॉल्ट यहाँ से सेट हो जाएगा। आपको कोई नया पेज भी यहाँ पे ऐड करना है तो आप यहाँ पे टाइटल उसका पिक करके यहाँ पे ऐड कर दीजिए, वो भी यहाँ पे ऐड हो जाएगा आपका जो फ्रंट पेज जो भी आपने रखना है। ठीक है, तो आप डिपेंड करता है जो भी आपने यहाँ से सेट करना है। यहाँ पे प्रीव्यू भी बाय डिफ़ॉल्ट ये शो कर देता है कि ये प्रीव्यू रहा, इस तरह से आपका होम पेज यहाँ पे नज़र आएगा। तो जो भी आपको सूटेबल लगता है आप अपना पेज यहाँ से चेंज कर सकते हैं। तो ये रहे दो डिफरेंट पेज जिस तरह से आप जो है अपना होम पेज यहाँ पे सेट कर सकते हैं। फर्स्ट है सेटिंग में, रीडिंग में जाके, और यहाँ से आप अपना चीज़ यहाँ पे अपना ऑप्शन आप पिक कर सकते हैं और अपना होम पेज सेट कर सकते हैं और सेव चेंजेस कर दीजिए। और दूसरा अपीयरेंस में कस्टमाइज में जाके यहाँ पे भी आपके पास ऑप्शन जैसे मैंने अभी दिखाया, होम पेज सेटिंग में जाके यहाँ पे ऑप्शन आती है, यहाँ से भी आप चेंज कर सकते हैं। तो ये रहे कुछ सिंपल से स्टेप्स जिस तरह से आप जो है चेक कर सकते हैं कि अपना जो डिफ़ॉल्ट होम पेज का जो फ्रंट पेज है अपना जो है चेंज करना चाहते हैं WordPress में, तो आप किसी भी पेज को अपना फ्रंट पेज यहाँ पे सेट कर सकते हैं। डिफरेंट थीम में डिफरेंट ऑप्शंस यहाँ पे अवेलेबल होते हैं, वहाँ से भी आप ऑप्शंस में जाके चेक कर सकते हैं। लेकिन अगर आपके पास ये ऑप्शन नहीं है तो ये WordPress में भी दो ऑप्शंस एरिया है, कस्टमाइज या सेटिंग में जाके भी आप चेक कर सकते हैं। तो होप आपको दोस्तों वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, take care, thank you, thanks for watching.
तो दोस्तों इसी तरह की videos को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए और हाँ, बेल आइकन ज़रूर दबाएं ताकि हर videos की नोटिफिकेशन आपको मिल जाए जैसे ही वीडियो हम अपलोड करते हैं। Thank you, thanks for watching.